आपके नेट के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो ठीक है एंटी नेट पेपर वन के नाम से अमारी एक प्लेलिस्ट भी है जिस जहां पर आपको पेपर वन से रिलिटेड सभी वीडियोस जो है मिल जाएंगी अगर आप देखना चाते हैं तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है और उपर आई बटन पर क्लिक करके भी जो है आप हमारी पहले की सभी वीडियोस को देख सकते हैं ठीक है तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आती हो तो लाइक करें हो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें ताकि ऐसे वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे तो चली शुरू करते हैं पहला जो आज का सवाल है वो यह है कि स्वेप्रभा ठीक है स्वेप्रभा सिक्षन क्या है तो सही जो आंसर होगा इसका वो यह होगा आप्शन नमबर ए ठीक है 32 डीटीएच चैनल का ये जो है एक परकार का कारेकरम है जिसमें जो है शिक्षा परदान की जाती है छटी से लेकर के बारवी तक के चातरों को ठीक है तो एक परकार से कह सकते हैं लोग की टीबी के थुरू जो है एजुकेशन लाने का परियास है एक परकार का और ये जो चैनल है ये 24 गंटे और 7 दिन जो है परते एक दिन 4-4 गंटे जो है यहाँ पर जो है एजुकेशन की वीडियो मिलती है ठीक है और यहाँ पर जो एक्सपर्ट होते हैं सब ठीक है और जो ग्यारवी बारवी है 11 और 12 उनको जो है परतियोगी जो परिक्षाएं वगेरा होती है उनकी भी तयारी इन चैनल उपर करवाई जाती है ठीक है तो स्वैम परभा सिक्षन कारेकरम के तहट कितने चैनल खोले गए हैं तो याद अखने आपको 32 डीटीएच चैन संबंदित है सारी निमिन लिखित में से कौंसा विकलप सत्तावादी ठीक है कौन सा विकल्प सत्तावादी इसतर का सिक्षण को दर्स आता है सिक्षण को दर्स आता है तो सही जो आंसर है इसका वो है option number A option number A शिक्षक केंदृत ठीक है शिक्षक केंदृत जो शिक्षण है ये सत्तावादी इसतर को दर्स आता है इसमें इसमें जो है सत्ता किसके हाथ में होती है तो ये सिक्षक के हाथ में होती है ठीक है ने शिक्षण है प्रधोग की की विकास को ध्यान में रखते हुए भविश्य में एक सिख्षक की क्या भूमिका होनी चाहिए ठीक है प्रदोग की के विकास को ध्यान में रखते हुए भविश्य में एक सिख्षक की क्या भूमिका होनी चाहिए ठीक है चार आप्शन यह आप आमें दिये गए हैं जानकारी परदान करना नई पाट्टे पुस्तकों को विक्सित करना चात्रों का मार्ग दर्शन करना या सिक्षन में इंटरनेट का उप्योग करना तो सही जो आंसर है वो होगा option number C चात्रों का मार्ग दर्शन करना ठीक है चात्रों का मार्ग दर्शन करना next question है निमिल लिखित में से कौन सा सिक्षन अधीगम का इसतर नहीं है जब कि स्मिर्थी इसतर चिंतन इसतर और बोद इसतर वो सिक्षन अधीगम का इसतर है नेस्ट कोश्चन है अनुसंधान की परिकलपना का तातपर है तो उसका सही जो आंसर है वो है option number D यानि की चरो की बीच में संभावित संबंदों का विवरंड देना और जब ये कहा जाए कि उनको पुस्ट हो गया आपर पुस्ट करना या ना करना ठीक है तो सही आंसर हो गया option number B और C देखें वीडियो आपको पसंद आ रही हो तो लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइम ने किया तो जरूर कर लें ताकि ऐसी वीडियो की notification जो है आपको मिलते रहे ठीक है चले next option जो है वो ये है कि अनुसंधान के छेत्र में निस्पक्षता का क्या अर्थ है निस्प next question है निमिल लिखित में से किस परकार के सब्दों में उपकल्पनाओ का वर्णन नहीं किया जा सकता है तो सही जो आंसर है वो है option number C सामानने ठीक है सामानने जो है इसका correct answer हो जाएगा option number C अच्छा next question है अब देखिए math का question आ गया कि यदि A, B से 50 परतीशत अधिक है और B जो है वो C से 20 परतीशत अधिक है तो बताओ A, B का कितना परतीशत है चार option दे रखे हैं 100 परतीशत, 125 परतीशत, 135 परतीशत और 75 परतीशत तो देखिए A, B और C की बात की गई है A जो है C से 50 परतीशत अधिक है यानि अगर C 100 है तो A 125 है ठीक है और बोल ये रहा है और B जो है वो C से 20 परतीशत अधिक है ठीक है, B जो है वो C से 20 परतीशत अधिक है तो C अगर 100 है तो B कितना होगा, 120 हो जाएगा तो सवाल में हमसे पूछ रहा है A जो है B का कितना परतीशत है तो B कितना 120 ठीक है और A कितना 125 और multiply में यहाँ पर लिख देना है 100 ठीक है यहाँ पर लिख देना है अच्छा यहाँ 125 मैं लिखाओ यहाँ 50 परसेंट है यहाँ डीड़ सो आएगा स्वारी अच्छ एक पर दुबार से में लिख देता हूँ ओके ए जो है C से 50 परतीशत अधिक है तो अगर C 100 है तो A कितना हो जाएगा 150 यहाँ 50 परतीशत अधिक है तो 150 हो जाएगा और फिर आगे बोल रहा है B जो है वो C से 20 परतीशत अधिक है तो C अगर 100 है तो B कितना होगा 120 है तो बताइए A जो है वो B का कितना परतीशत है B कितना है 120 और A कितना है 150 कितना परतीशत है गुणे में 100 क्यूकि हमें परतीशत में आंसर चाहिए यह 0 से यह 0 कड़ गे, 3 से ही कड़ रहा है 3 चोके 12 और 3 पचे 15 और यहाँ पे गुणे में 100 है 4 से 100 कड़ जाएगा, 25 नमबर पर 25 को जब मैं 5 से multiply करूँगा तो 125% हमारा answer हो जाएगा ठीक है, option नमबर 20 का correct answer है 125% ठीक है, तो इस तरह की questions को आप इस तरीके से solve कर सकते हैं अच्छा, इसमें पूछ रहा था कि A, B का कितना परतीशत है, अगर यहाँ पे पूछ लेता A, B से कितना परतीशत अधिक है तो इसका answer क्या होता, आप मुझे comment में बसाएंगे, ठीक है comment में जरूर बताएं A, जो है, वो B से कितना परतीशत अधिक है यह आपको बताना है next question है 3A 4B और 2C सब equal है, तो A, B, C का मान क्या होगा तो देखे, जब भी इस तरीके से दे तो आपको करना क्या है, 1 बटा 3 ठीक है, अनुपात 1 बटा 4, अनुपात 1 बटा 2 लिख लेना है, ठीक है, सब को upon में कर लेना है, नीचे वाले का LCM ले लेना है, यानि कि मुझे पता है, इसका LCM 12 आएगा, लेकिन फिर भी करके दिखा देता हूँ ठीक है, तो 3 दूनी 6, दूनी 12 ठीक है, 12 आएगा, अब सब को 12 से multiply कर देना है अब 12 से जब multiply आएगा 3 से एकड़ जाएगा, 4 नमबर पर चार से एकड़ जाएगा, कितने नमबर, 3 नमबर पर, 2 से एकड़ जाएगा, 6 नमबर पर यानि कि 4 अनुपाद, 3 अनुपाद 6 जो है, इसका करेक्ट आंसर होगा option नमबर B option नमबर B जो है, इसका करेक्ट आंसर है इस तरीके से आप इस सवालों को करेंगे next question है भुकंब की तीवरता को किस यंतर में देखा जाता है option नमबर A इसका करेक्ट आंसर है, सिस्मो गराफ भुकंब की तीवरता को सिस्मो ग्राफ में देखा जाता है अगर question होता कि किस में मापा जाता है तो आपका answer होता Richter skill ठीक है? Richter skill तो सही answer इसका सिस्मो ग्राफ तो भुकम्प जो होता है इससे जो तरंगे निकलती है वो होती है P और S तरंगे P मतलब primary और S मतलब secondary आप से देफिनेशन पूछे तो पृत्वी का कमपन ठीक है आज की वीडियो में इतना ही आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइम नहीं क्या तो ज़रूर कर लें ताकि आने वाली वीडियो की नोट झाल